हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल लवली टीचर और मैं हूं आपकी दोस्त Pavneet Kaur. और आज का जो हमारा चैप्टर का नाम है वो है geometry और आज हम 2D shapes करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। तो ये चैप्टर पढ़ने से पहले आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो चैप्टर का नाम है उसका मीनिंग क्या है, इसका मतलब कि geometry का मीन्स क्या है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि the study of lines, shapes, curves in maths. The study of, जो आप पढ़ाई करते हो जिनकी लाइंस, शेप्स और कर्व्स की। आज हम शेप्स करेंगे तो लाइंस, शेप्स और कर्व्स ये तीन मिलके जो हम पढ़ाई करते हैं उन्हें हम geometry बोलते हैं। तो चलो शुरू करते हैं शेप से। तो अब बात आती है कि शेप्स क्या होता है। जैसे आपके पास कोई भी चीज़ है, पेंसिल, geometry बॉक्स, बॉटल, उसकी जो भी फॉर्म है, उसकी जो भी आउटलाइन है, उसे ही हम शेप बोलते हैं। तो यही यहाँ पे इंग्लिश में लिखा हुआ है, shapes are, shapes are something with a particular form. तो शेप्स जानने से पहले पहले आपको ये भी पता होना चाहिए कि एजेस क्या होता है, फेस क्या होता है और वर्टेक्स क्या होता है। तो पहले यहाँ पर हम एक कॉमन शेप ले लेते हैं, सबसे कॉमन। तो जब भी कोई शेप्स पढ़ना शुरू करता है उसे सबसे पहले यही पढ़ाया जाता है कि ये स्क्वायर है। ओके, तो अब सभी को पता होगा कि ये स्क्वायर है। तो इसी को एग्जाम्पल लेके हम ये जानेंगे कि एजेस क्या होता है, फेस क्या होता है और वर्टेक्स क्या होता है। तो चलो शुरू करते हैं। तो शुरू करते हैं इसके पहले पार्ट से जो कि है एजेस। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे मैंने कॉमन शेप ली है, क्या है वो? स्क्वायर। अब इस स्क्वायर को मैंने नाम दिया है ए बी सी डी। अब ये कैसा नाम रख लिया, मैं इसे ये भी तो नाम रख सकती थी राम श्याम या कुछ भी। अब देखो, अगर तुमने इसका नाम राम श्याम या कुछ भी रखा है तो वो गलत हो जाएगा, क्योंकि हमें यहाँ पर नाम एक हिसाब से रखना होता है। तो जैसे यहाँ पे दो लाइन यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही हैं, मीट कर रही हैं, मिल रही हैं, ऐसे जैसे कैसे भी मिल रही हैं, उससे हमें वहाँ उस पॉइंट को हमें नाम देना पड़ेगा। तो इस पॉइंट को मैंने दिया है ए, और इस पॉइंट को बी, इस पॉइंट को सी और इस पॉइंट को डी। तो इस पूरे का नाम हो गया ए बी सी डी। अब यही नहीं है कि आप ए बी सी डी रखो, आप कुछ भी नाम रख सकते हो, जैसे P Q R S W X Y Z, कुछ भी नाम रख सकते हो आप। यहाँ पे ए है, इसकी जगह डब्ल्यू एम एन कुछ भी रख सकते हो आप। ओके, अब एजेस, तो यहाँ पर ये जो आपको ये लाइन दिख रही है ना, ये एज है। अब देखो यहाँ पे ये और ये इससे मिल रहा है, तो ये हो गया एज। अब तुम ही बताओ इस पूरी शेप में कितने एज होंगे? ये एक, ये वन, एक ये टू, एक ये थ्री और एक ये फोर। तो कितने एज हो गए हमारे? फोर। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं फोर।
तो शुरू करते हैं इसके सेकेंड पार्ट वर्टेक्स से। तो अब तक हमने पढ़ा कि एजेस क्या होता है। तो यहाँ से यहाँ तक ये जो आपको लाइन दिखाई दे रही है ये एज है और इस पूरी शेप में फोर एजेस हैं। अब वर्टेक्स क्या होता है, यहाँ पर जब जहाँ पर दो लाइन इंटरसेक्ट करती हैं, मीट करती हैं, वहाँ पे एक पॉइंट बन जाता है, उसे हम वर्टेक्स कहते हैं। अब देखो यहाँ पे कितने वर्टेक्स हैं, वन टू थ्री एंड फोर। तो यहाँ पर इस शेप में फोर वर्टेक्स हैं, तो लिख देते हैं हम यहाँ पर फोर वर्टेक्स हैं। तो शुरू करते हैं इसके थर्ड पार्ट फेसेस से। अब तुम बोर्ड को मत देखो, ठीक है। अब तुम जिस रूम में भी बैठे हो उस रूम को देखो, वहाँ पे फोर वॉल्स होंगी, एक छत होगी और एक ही फ्लोर होगा। अब one wall is equals to one face होता है, one wall is equals to one face होता है। तो तुम्हारे रूम में फोर वॉल्स हैं तो फोर फेसेस हो गए, और एक छत है, फाइव फेसेस हो गए, और एक फ्लोर है तो सिक्स फेसेस हो गए। अब तुम्हारे रूम में सिक्स फेसेस हो गए। अब अगर तुम इस स्क्वायर को देखो, यहीं पर इस शेप को देखो, तो इस शेप में कितने फेसेस हैं? यहाँ पर हमें एक ही साइड दिख रही है, एक ही मतलब हमें वॉल दिख रही है, तो हमारे यहाँ पे एक ही तो फेस हो गया। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं वन फेस। तो हमारा इस शेप में है वन फेस। तो हमने यहाँ पर समझ लिया कि एजेस क्या होता है, वर्टेक्स क्या होता है और फेसेस क्या होता है। और अब मैं तुम्हें एक बात बताती हूँ, तुम्हें जानकर खुशी होगी कि हमने स्क्वायर शेप के ये भी जान लिया कि एजेस कितने होते हैं, वर्टेक्स कितने होते हैं और फेसेस कितने होते हैं। तो हमारी एक शेप तो कंप्लीट हो गई। तो चलो शुरू करते हैं इसकी नेक्स्ट शेप से। तो हमारी नेक्स्ट शेप का नाम है रेक्टेंगल। तो यहाँ पर स्क्वायर और रेक्टेंगल में ना इतना फर्क नहीं होता। स्क्वायर की कितनी साइड्स होती हैं? फोर, और उसकी फोर की फोर आपस में इक्वल होती है। स्क्वायर की चारों साइड्स इक्वल होती हैं। और रेक्टेंगल, रेक्टेंगल की ना ओपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं, जैसे कि उल्टी साइड्स इक्वल होती हैं। जैसे ये देखो यहाँ पे ये और ये साइड्स इक्वल है और ये और ये साइड्स इक्वल है। तो चलो बात करते हैं इसके एजेस, वर्टेक्स और फेसेस की। तो एजेस, अब एजेस जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट की ये जो डिस्टेंस है, दूरी है, इस लाइन को हम कहते हैं एज। तो रेक्टेंगल में कितने एजेस हो गए? वन टू थ्री फोर। तो यहाँ पर फोर एजेस हो गए, तो हम यहाँ पर फोर लिख देते हैं। अब देखो वर्टेक्स, वर्टेक्स मैंने आपको बताया यहाँ जहाँ पर दो लाइन इंटरसेक्ट होती हैं, मीट करती हैं, तो उससे उस वहाँ पर एक पॉइंट लग जाता है, उससे ही हम कहते हैं वर्टेक्स। तो यहाँ पर कितने वर्टेक्स हैं? वन टू थ्री फोर। तो यहाँ पर भी फोर वर्टेक्स हैं।
अब बात करते हैं हम फेसेस की। अब फेसेस कितने हैं यहाँ पर, हमें यही दिख रहा है यहाँ पे एक ही फेस है, तो यहाँ पर भी एक ही फेस है। तो हमने यहाँ पर इतनी जल्दी रेक्टेंगल का भी हमने सारी प्रॉपर्टीज इसकी भी निकाल ली। तो चलो शुरू करते हैं नेक्स्ट शेप से। तो हमारी नेक्स्ट शेप है ट्रायंगल। तो ट्रायंगल क्या होता है? ये जो आपको शेप दिख रही है ये ट्रायंगल है और इसमें थ्री साइड्स हैं। इसका मतलब जो भी आपको शेप दिखे और उसमें थ्री साइड्स हो वो होगा ट्रायंगल। तो बात करते हैं इसके एजेस, वर्टेक्स और फेसेस। अब एजेस, जैसे कि मैंने आपको बताया, इसमें जितनी भी लाइंस है, किसी भी शेप में जितनी भी लाइंस है वो बना है वो एजेस हैं। तो इसमें कितनी एजेस हैं, इसमें कितनी लाइंस हैं, कितनी लाइंस से बना है और इसमें कितनी एजेस हैं, वन टू थ्री, इसमें थ्री एजेस हैं। तो यहाँ पर हम लिख देंगे थ्री, थ्री इसमें एजेस हैं। अब वर्टेक्स, अब वर्टेक्स मैंने आपको बताया जहाँ पर दो लाइन इंटरसेक्ट होती हैं, मीट करती हैं, वहाँ पर एक पॉइंट बन जाता है, उसे ही हम वर्टेक्स बोलते हैं। तो ट्रायंगल में कितनी वर्टेक्स हैं, वन टू थ्री, तो इसमें थ्री वर्टेक्स हैं। अब नेक्स्ट है हमारा फेसेस। तो इसमें वन ही तो फेस है, हमें एक ही फेस दिख रहा है, तो यहाँ पे वन ही फेस है। तो इसी के साथ हमने ये भी शेप कंप्लीट कर ली है। तो शुरू करते हैं इसकी नेक्स्ट शेप से। अब जो हमारी नेक्स्ट शेप है वो है सर्कल। तो अब सर्कल क्या होता है? ये जो आपको यहाँ पर गोल सी शेप दिख रही है ये सर्कल है। तो सारी जो आपको जो भी गोल शेप दिखे वो सब सर्कल हैं। तो इस वीडियो में हम इसकी सिर्फ थ्री ही चीज़ें करेंगे, एजेस कितने होते हैं, वर्टेक्स कितने होते हैं और फेसेस कितने होते हैं सर्कल में। अब अगर किसी को जानना है कि सर्कल में जो डायामीटर, रेडियस और कोड होता है तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि उसकी भी वीडियो जल्द ही आ जाएगी। तो अब पहले बात करते हैं कि सर्कल के एजेस के बारे में। तो अब सर्कल में लाइन, मैंने बताया था कि एजेस क्या होता है। एजेस वो होता है कि जो जिन लाइंस को मिला के कोई शेप बनती है उन लाइंस को हम एजेस बोलते हैं। तो यहाँ पर लाइंस हैं, पर लाइन वो होती है जिसका स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट भी होता है। तो यहाँ पर तो हमें पता ही नहीं है कि इसका स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ है और एंडिंग पॉइंट कहाँ है, तो ये लाइन नहीं है। अब देखो, तुम बता सकते हो कि मैंने यहाँ पे कहाँ से सर्कल बनाना शुरू किया है? नहीं बता सकते। तो इसमें एजेस नहीं है, इसमें एजेस ज़ीरो हैं। नेक्स्ट आता है हमारा वर्टेक्स। अब अगर इसमें लाइंस ही नहीं है, अब लाइंस नहीं है तो वो इंटरसेक्ट नहीं होंगी, इंटरसेक्ट नहीं होंगी तो पॉइंट नहीं बनेगा, और अगर पॉइंट नहीं बनेगा तो हमारा वर्टेक्स कहाँ से आएगा, तो इसमें वर्टेक्स भी नहीं है। अब नेक्स्ट है फेसेस। अब इसमें एक फेस है, अब यहाँ पे ये जो आपको दिख रहा है ना, ये फेस है, तो इसमें वन फेस है। एजेस इसमें ज़ीरो है, वर्टेक्स भी इसमें ज़ीरो है और फेस इसमें वन है। तो इसी के साथ हमारी आज की वीडियो होती है समाप्त, जिसमें हमने पढ़ा कि geometry क्या होता है, शेप्स क्या होता है, एजेस, वर्टेक्स और फेसेस क्या होता है, और हमने चार कॉमन शेप्स के बारे में पढ़ा जो कि हैं स्क्वायर, रेक्टेंगल, ट्रायंगल और सर्कल, और उनमें कितने एजेस होते हैं, कितने वर्टेक्स होते हैं और कितने फेसेस होते हैं। अब जब इतना सब कुछ पढ़ ही लिया है तो एक लाइक तो बनता है, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और बेल आइकन को प्रेस भी करना, ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं आपको सबसे पहले मिले। और एक सुंदर सी कमेंट करके इस वीडियो को और भी सुंदर बनाना। ओके, बाय बाय, मिलते हैं अगले एपिसोड में।